नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। लोकसभा चुनाव को लेकर जुलाई में हेमंत सोरेन राज्य भर का करेंगे दौरा। लोकसभा चुनाव को लेकर विपक्षी पार्टियां जोर शोर से जुट गई है। ऐसे में झामुमो भी पीछे नहीं है। संगठनिक स्तर पर इसकी तैयारी जनवरी से ही चल रही थी। जुलाई माह से यह जोर पकड़ेगी। बता दें, पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और राज्य के Cm Hemant सोरेन जुलाई माह से राज्य भर में दौरा करेंगे। पार्टी उनके कार्यक्रमों की रूपरेखा तैयार कर रही है। यह कार्यक्रम यात्रा के रूप में होगा या सभा के रूप में अभी तय नहीं है, लेकिन सभी चौदह लोकसभा सीटों में श्री सोरेन स्वयं जाएंगे। बता दें, पार्टी कार्यकर्ताओं से मिलने और उनका उत्साह बढ़ाएंगे। जिलों की तैयारी करने का निर्देश भी दिया गया है। पार्टी मानती है कि लोकसभा चुनाव की तैयारी अब शुरू हो चुकी है। हालांकि पार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ता विनोद पांडे कहते हैं कि झामुमो चुनाव के लिए हर वक्त तैयार रहता है। आज चुनाव हो जाए तो आज भी पार्टी पूरे दम खम से चुनाव लड़ेगी। बता दें, वर्तमान में झामुमो के पास राजमहल लोकसभा सीट ही है, वहीं कांग्रेस के पास पश्चिमी सिंहभूम है। Jharkhand के नगर निकाय चुनाव नहीं होने से केंद्र ने रोकी सहायता राशि। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव नहीं होने तक पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर भारत सरकार से मिलने वाली सहायता राशि पर रोक लगा दी गई है। वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस से लेकर छब्बीस तक पाँच वर्षों के दौरान तैंतीस सौ सड़सठ करोड़ रुपए का अनुदान केंद्र से राज्य सरकार को मिलना है। राज्य के शहरी निकायों को अब तक इसमें से लगभग पचास प्रतिशत राशि दी गई है। करीब सोलह सौ करोड़ रुपए पर राज्य सरकार का दावा शेष है, लेकिन नगर निकाय चुनाव नहीं होने तक अब केंद्र सरकार अनुदान की राशि आवंटित नहीं करेगी। भारत सरकार के वित्त मंत्रालय ने राज्य के मुख्य सचिव और नगर विकास सचिव को इससे संबंधित पत्र लिखा है। बता दें, वित्त आयोग की अनुशंसा पर दिए जाने वाले अनुदान की गाइडलाइन की जानकारी दी है। बताया है कि पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर केवल उन नगर निकायों को ही अनुदान दिया जाएगा जहां चुनाव के बाद चुने गए प्रतिनिधि काम कर रहे हों। Ranchi के मेकन ग्राउंड में चार हजार लोग करेंगे योगाभ्यास, Cm Hemant कर सकते हैं शिरकत। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर मेकन ग्राउंड में भव्य कार्यक्रम होगा। कार्यक्रम सुबह छह बजे शुरू होगा, जिसमें करीब चार हजार लोग शामिल होंगे। मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आमंत्रण दिया गया है। वहीं विशिष्ट अतिथि के रूप में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता भी शामिल होंगे। बता दें, शिविर में आए लोगों को टी शर्ट दी जाएगी, जिसमें योग के महत्ता की जानकारी अंकित रहेगी। आयोजन की तैयारी को लेकर गुरुवार को स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने मेकन ग्राउंड का निरीक्षण किया। उनके साथ आयुष विभाग के पदाधिकारी भी मौजूद थे। जानकारी के अनुसार आयोग के लिए डेढ़ करोड़ रुपए का फंड आवंटन किया गया है।
मरम्मत के बाद खुलेगी Ranchi के सेंट्रल लाइब्रेरी। सेंट्रल लाइब्रेरी में बुधवार को हुई घटना के बाद Ranchi विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा ने गुरुवार को विश्वविद्यालय के अधिकारियों और भवन निर्माण विभाग के इंजीनियरों के साथ सेंट्रल लाइब्रेरी सहित कई भवनों का निरीक्षण किया। पूरे भवन का निरीक्षण करने के बाद कुलपति ने बताया है कि अब सेंट्रल लाइब्रेरी भवन को मरम्मत के बाद ही खोला जाएगा। इस भवन का संपूर्ण जीर्णोद्धार किया जाएगा। इंजीनियरों ने सेंट्रल लाइब्रेरी का निरीक्षण करने के बाद बताया है कि इस भवन का निर्माण 1960 में एचईसी द्वारा कराया गया है। 1970 में इसे Ranchi विश्वविद्यालय को सौंपा गया। भवन निर्माण विभाग के कार्यपालक अभियंता, सहायक अभियंता एवं कनीय अभियंता ने कुलपति को बताया कि भवन काफ़ी मजबूत है, लेकिन इसके छज्जे पर पानी का जमा होने से छज्जा में क्रैक आ गया और यह कमजोर हो गया, जो हादसे का कारण बना है। बताया गया है कि लाइब्रेरी के पीछे के हिस्से को भी तोड़कर फिर से बनाया जाएगा। दम तोड़ रही Jharkhand में निःशुल्क साइकिल वितरण योजना। Jharkhand में साइकिल वितरण की योजना डीबीटी से टेंडर तक पहुंचते पहुंचते दम तोड़ रही है। राज्य के सरकारी स्कूलों में आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यक वर्ग के छात्र छात्राओं को कल्याण विभाग की ओर से निःशुल्क साइकिल दी जाती है। हालांकि सुदूर ग्रामीण इलाकों और कस्बों के गरीब बच्चों को इस योजना का लाभ पिछले चार साल से नहीं मिल रहा है, क्योंकि टेंडर के खेल में यह योजना चार साल में फाइलों में अटकी हुई है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार राज्य भर में हर शैक्षणिक सत्र में साइकिल वितरण योजना के लाभार्थी करीब तीन लाख विद्यार्थी पढ़ते हैं। वित्तीय वर्ष 2020-21 से लेकर अब तक इस योजना में सरकार ने एक पाई भी खर्च नहीं किया है। ऐसे में 2020 में आठवीं कक्षा में नामांकन लेने वाले लाभार्थी वर्ग के करीब तीन लाख विद्यार्थी बिना साइकिल के ही हैंडल पकड़े ही दसवीं पास कर गए हैं। श्रावणी मेला को लेकर जोर शोर से चल रही तैयारियां। बाबा नगरी देवघर में तीन जुलाई से श्रावणी मेला शुरू हो रहा है। इसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। भक्तों की सुविधा के लिए रूट लाइन में पंडाल बनाए जा रहे हैं और कतार में लगने वाले भक्तों के लिए विशेष इंतजाम किए जा रहे हैं। इस पर श्रावणी मेला इसलिए भी खास है क्योंकि दो चरणों में मेले का आयोजन किया जाएगा। बता दें, पहला चरण में तीन जुलाई से सत्रह जुलाई तक मेला लगेगा। इसके बाद अठारह जुलाई से सोलह अगस्त के बीच पुरुषोत्तम मास होगा। उसके बाद फिर श्रावणी मेला का दूसरा चरण सत्रह अगस्त से इकतीस अगस्त तक चलता रहेगा और रक्षाबंधन के साथ मेले का समापन हो जाएगा। हजारीबाग के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे अब खेल खेल में बनेंगे निपुण। सरकारी स्कूलों के बच्चे अब खेल खेल में रोचक तरीके से पढ़ना लिखना सीखेंगे। जिले के सभी सोलह प्रखंडों में स्थित लगभग पंद्रह सौ सरकारी स्कूल में निपुण भारत मिशन Jharkhand कार्यक्रम के तहत ऐसा किया जाएगा। स्कूलों में अध्ययनरत तीन से नौ वर्ष तक के विद्यार्थियों को पढ़ने के दौरान शिक्षक डेमो व अन्य माध्यमों का इस्तेमाल करेंगे। बता दें, मसलन पौधे की जानकारी देते समय कक्षा में पौधे को रखा जाएगा, उसके जड़, तना, पत्ती, फूल व अन्य चीज़ों की जानकारी बच्ची को दी जाएगी।
तस्वीरों व मॉडल के जरिए पशु पक्षी की जानकारी भी दी जाएगी। उसके बोलने, खाने, चलने, उड़ने व रहन सहन की जानकारी दी जाएगी। बच्चों को ऑन the spot पशु पक्षी के रंग रूप की जानकारी भी दी जाएगी। Jharkhand राज्य फुटबॉल रेफरी का फिटनेस टेस्ट 17 जून से। बोकारो Jharkhand फुटबॉल एसोसिएशन की ओर से राज्य फुटबॉल रेफरी का फिटनेस टेस्ट का आयोजन मोहन कुमार मंगल स्टेडियम में 17 और 18 जून को किया जाएगा। इस राज्य फुटबॉल रेफरी का फिटनेस टेस्ट में विभिन्न जिलों के कुल दो सौ इक्यानवे फुटबॉल रेफरी शामिल होंगे। यह जानकारी बोकारो जिला फुटबॉल एसोसिएशन के सचिव महेंद्र प्रसाद ने दी है। उन्होंने बताया है कि इस फिटनेस टेस्ट में 17 जून को राज्य के विभिन्न जिलों के कुल एक सौ सैंतीस फुटबॉल रेफरी शामिल होंगे। बता दें, इस फिटनेस टेस्ट का संचालन Jharkhand राज्य रेफरी बोर्ड के चेयरमैन सुरेंद्र बहादुर सिंह और रेफरी हेड नवीन मुंडी करेंगे। मोदी सरनेम मामले में राहुल गांधी के वकील ने मांगा पंद्रह दिन का वक्त। मोदी सरनेम को लेकर टिप्पणी करने मामले में राहुल गांधी के खिलाफ Ranchi की एमपी एमएलए की विशेष कोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई होनी है। कोर्ट पहले ही राहुल गांधी की व्यक्तिगत तौर पर पेश होने से छूट देने वाली याचिका को खारिज कर चुकी है। इस दौरान राहुल गांधी के अधिवक्ता की ओर से अदालत से पंद्रह दिनों का समय मांगा गया। कोर्ट को बताया गया है कि व्यक्तिगत छूट देने से संबंधित याचिका खारिज करने के आदेश को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है, जिस पर सुनवाई अविलंबित है, इसलिए इस मामले में सुनवाई नहीं करते हुए समय प्रदान किया जाए। बता दें, एमपी एमएलए की विशेष न्यायाधीश अनामिका किस्कू की अदालत में आज सुनवाई होगी। संभावना जताई जा रही है कि इस मामले में राहुल गांधी की ओर से उनके अधिवक्ता की ओर से समय की मांग की जाएगी। बाबा मंदिर में दो महीने में दान पेटी से निकला 18 लाख रुपए। Jharkhand में देवघर के बाबा मंदिर का दान पत्र लगभग सवा दो महीने बाद खोला गया है। गिनती की गई तो मंदिर कोष में अठारह लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ चौदह रुपये आए। इसमें नेपाली रुपया और अमेरिकन डॉलर भी प्राप्त हुआ है। यह बाबा के भक्तों ने दान पत्र में डाला था। बता दें, गुरुवार को बाबा मंदिर सहायक प्रभारी सह देवीपुर सीओ सुनील कुमार की देखरेख में विकास कोष को खोला गया। बाबा मंदिर परिसर के 18 विकास कोष यानी दान पेटी में भक्तों के द्वारा दिए गए दान को निकाला गया। दिन भर मंदिर कर्मियों ने गिनती भी की है। अब 5 अप्रैल के बाद दान पत्र को खोला गया। बता दें, लगभग 11 बजे से गिनती शुरू हुई, जो शाम में पूरी हुई है। छिपकली गिरने से जहरीला हुआ खाना, छह लोग बेहोश। dumka सदर प्रखंड dumka के रामपुर पंचायत के डहरलंगी गांव के एक ही परिवार के छह लोगों की तबीयत गुरुवार को अचानक खाना खाने के बाद बिगड़ गई और सभी बेहोश हो गए। बाद में पता चला कि खाने में छिपकली गिर गई थी। तबीयत बिगड़ने वालों में प्रेमशीला किस्कू और उनके पांच बच्चे सुमन हेम्ब्रम, निर्मल हेम्ब्रम, तूफान हेम्ब्रम, आशा हेम्ब्रम और राज हेम्ब्रम शामिल हैं। इन सब के तबीयत बिगड़ने की जानकारी रामपुर की स्वयं सहायता समूह की जन वितरण दुकानदार मेरी मुर्मू ने dumka प्रखंड के बीडीओ राजेश कुमार सिन्हा को दी है।
ट्रेनिंग के दौरान सीआरपीएफ के दो जवानों की हार्ट अटैक से मौत। Jharkhand में ट्रेनिंग के दौरान केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के दो जवानों की मौत हो गई। दोनों जवानों ने सीने में दर्द की शिकायत की थी। दोनों को अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन उनकी जान नहीं बचाई जा सकी। बता दें, मृत जवानों में सीआरपीएफ तेरह बटालियन के हवलदार प्रेम कुमार सिंह और बटालियन सात के शंभूराम गौड़ा हैं। प्रेम कुमार सिंह मणिपुर, वहीं शंभूराम गौड़ा बिहार के रहने वाले थे। दोनों को सीने में दर्द की शिकायत के बाद जमशेदपुर के मेड्रिटीना हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। इलाज के दौरान दो घंटे के अंतराल पर दोनों ही जवानों की मौत हो गई। बता दें, सीआरपीएफ जवानों के यू अचानक मौत की वजह फिलहाल स्पष्ट नहीं है, लेकिन लक्षणों के आधार पर दोनों की मौत हार्ट अटैक से होने की आशंका व्यक्त की गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.